प्रस्न चार का पहला एक वायुवान 36 तल के साथ 30 डिगरी का कोन बनाते हुए जमीन से उड़ता हुआ 184 मीटर जाता है तो जमीन से वायुवान की उचाई कितनी होगी तो पहले हम इसका चीतर बना लेते हैं तो क्या कह रहा है एक वायुवान 36 तल के साथ 30 डिगरी का कोन देखे 36 तल माल लेते हैं कि A B है 36 तल ठीक है और यहाँ पर है C तो A B 36 तल है तो कह रहा है एक वायुवान देखे यहाँ से वायुवान उड़ना शुरू किया ठीक है B से तो एक वायुवान 36 तल के साथ 30 डिगरी का कोन बनाते हुए 30 डिगरी का कोन बनाते हुए जमिन से उड़ता हुआ अब देखे यहाँ से B से वायुवान जो उड़ना शुरू किया है ठीक है तो 30 डिग्री का कौन बनाते हुए इस तरह से उड़ता हुआ थीक है यहां से देखें B से जो है बाय्वान इस तरह से उड़ता हुआ C पे है तो 184 मीटर जाता है यानि इसका दूरी हमें दिया हुआ है 184 मीटर यानि B से C तक की दूरी कितना दिया हुआ 184 मीटर तो जो बाईवान है वो यहां से उड़ना शुरू करता है ठीक है तो 30 डिगरी का कौन 36 तल पे बनाते हुए जमीन से उड़ता हुआ 184 मीटर जाता है यानि यहां तक गया है C अभी कहां पे है बाईवान? C पे है तो 184 मीटर है देखिए इस तरह से तो यहां से यहां तक की दूरी दिया हुआ है 184 मीटर ठीक है तो जमीन से वाईवान की उचाई कितनी होगी? यानि क्या पूछ रहा है? जमीन से यानि यहां से देखिए जमीन तो यह भी क्या है? 36 तल है यानि जमीन यहां पे है यह जमीन पे है, यह रेखा कहां पे है, जमीन पे, तो यहां से यहां तक की दूरी पूछ रहा है, यानि जमीन से, यह तो हो गया तिर्चा दूरी इसका, ठीक है, जैसे उड़ा है, उसके अनुसारी यह दूरी दिया हुआ है, 184 मिटर, हमसे पूछ रहा है, यह AC का दूरी न तो लिखेंगे माना की जमीन से वायूयान जमीन से वायूयान की उचाई जमीन से वायूयान की उचाई हम क्या मान लेंगे कि जमीन से वायूयान की उचाई हम क्या मान लेंगे हम क्या मान लेंगे है तो जमीन से वायवान के उचाई कितना है h मीटर यानि इसको हम h मीटर मान लेंगे क्या मान लेंगे h मीटर ठीक है ac कितना h मान लेंगे तो h क्या होता है h से height यानि उचाई height को h से लिखते हैं तो उचाई को h से मान लेंगे ठीक है तो माना कि जमीन से वायवान के उचाई h मीटर है तो h मान करके इसको बनाएंगे अब क्या पुछ तो क्या निकालना है हमें ac निकालना है अब देखिए यहाँ पे कोन कितना बना रहा है 30 डिगरी का तो इस कोन के लिए यानि कोन b के लिए ac क्या हो गया लंब हो गया कोन b के सामने कब हुजा है ac तो ac लंब हो गया और a b क्या हो गया आधार हो गया इस कोन के लिए यानि कोन 30 डिगरी के लिए ac क्या है लंब है और A B आधार है और B C क्या है यहाँ पर कर्ण है क्योंकि तो जमीन से जो उचाई है वो 90 डिग्री होगा यहाँ पर कौन कितना बनेगा 90 डिग्री का तो यह एक समकोन तिरभुज है ठीक है तो B C क्या हो गया कर्ण समकोन के सामने वाला भुजा को क्या करते हैं कर्ण तो B C कर्ण हो गया A C लम्ब हो गया इसकोन के लिए और A B हो गया आधार इसकोन के लिए 30 डिग्री के लिए तो हमें निकालना है A C और कर्ण दिया हुआ है तो लम्ब और कर्ण यह दोनों से मतलब है क्योंकि लंब निकालना है, कर्ण दिया हुआ है तो लंब और कर्ण किसके लंब और कर्ण में कैसा संबंध है तो साइन ठीटा साइन ठीटा बराबर क्या होता है लंब बटा कर्ण ठीक है, तो साइन ठीटा यहाँ पर लगाएंगे, तो लिखेंगे साइन ठीटा ठीटा के जगा पे 30 दिगरी है तो साइन 30 दिगरी बड़ाबर AC AC क्या है? लंब है बटा BC BC क्या है? कर्ण है देखें, AC लंब है इसकोन के लिए और BC कर्ण है तो इस तरह लिख देंगे अब साइन 30 दिगरी का मान क्या होता है? तो साइन 30 दिगरी का मान होता है एक बटा दो क्या होता है? एक बटा दो तो साइन 30 दिगरी के जगा पे लिख देंगे एक बटा दो तो एक बटा दो बराबर AC AC कितना माने है? तो AC को H माने है देखें, AC को H माने है तो H लिख देते हैं यहाँ पे AC के जगह पे बटा, BC कितना दिया हुआ है, BC है 184 मीटर, तो यहां पर लिख देंगे 184, तो H बराबर कितना हो जाएगा, अतर H बराबर हो जाएगा, तिर्चा गुना करेंगे, तो 184 गुना एक, 184 बटा, अब H के साथ दो गुना होगा, तिर्चा गुना होता है, इस तरह स जब रहता है तो, तो 184 गुना एक, 184 हो गया, और H गुना 2, यानि 2H, तो H के साथ 2 गुना होगा, तो 2 को इधर भेजेंगे, तो भाग में हो जाएगा, यानि H बराबर कितना हो गया, 184 बटा 2, इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, यानि 2 नमा 18, दो दुना 4, यानि यानि 2 में, H बराबर 2 में आ गया, तो हम क्या माने थे, जमीन से वायुआन की उचाई को H मीटर माने थे, ठीक है, यानि कितना आ गया है, बान में मीटर, तो लिखेंगे, अतह, जमीन से वायुआन की उचाई, जमीन से वाईवान की उचाई बराबर कितना हो गया बराबर बान में मीटर तो मीटर में आएगा क्योंकि ये मीटर में दिया हुआ है 184 मीटर ठीक है तो उचाई क्या में आएगा मीटर में ही आएगा यानि जमीन से वाईवान की उचाई कितना है बान में मीटर है तो इस तरह से इसको हल करेंगे प्रस्न चार का दूसरा एक पतंग की डोरी 100 मीटर लंबी है यदि डोरी एक सरल रेखा के रूप में हो एवन भूतल के साथ ठीटा कोन इस परकार बनाती होगी साइन ठीटा बराबर 8 बटा 15 तो भूतल से पतंग की उचाई निकालें तो पहले हम इसका चीतर बना लेते हैं तो इसका चीतर इस तरह से होगा यानि समकोन तिर्भूज के जैसा तो ये कैसे होगा क्योंकि कहरा एक पतंग की डोरी 100 मीटर लंबी है अब देखे मान लेते हैं कि BC जो है पतंग की डोरी है यहां से पतंग उड़ रहा है कहां से पतंग उड़ रहा है तो B से ठीक है यहां से पतंग उड़ रहा है तो एक पतंग की डोरी 100 मीटर लंबी है में हो यह भूतल के साथ ठीटा कोन इस परकार बनाती हो अब देखे भूतल यानि भूतल मतलब जमीन यानि पिर्थिवी तो ए भी यहां पे पिर्थिवी से देखिए इसका कोन कितना है ठीटा तो ठीटा कौन इस परकार बनाती हो कि साइन ठीटा बराबर आठ बटा पंद्र तो भूतल से पतंग के उचाई निकालने यानि पतंग के उचाई देखिए तो पतंग के उचाई यानि एसी निकालना है तो देखिए यहां से पिर्धिवी यहां पे है ठीक है यह भूतल है तो यहां से यहां तक की दूरी यानि A-C निकालना है हमें ठीक है पतंग कहां पे है C पे है तो यह दूरी निकालना है यानि A-C निकालना है पतंग यहाँ पे है उसका धागा यहाँ पे है यह है बीसी उसका धागा है तो क्या निकालना है उचाई यानि एसी निकालना है तो AC को हम H मान लेंगे यानि H मीटर क्या मान लेंगे इसको उचाई को यानि भूतल से पतंग की उचाई को क्या मान लेंगे H मीटर मान लेंगे H मीटर ठीक है तो लिखेंगे यहाँ पर माना की माना की भूतल से भूतल से पतंग की उचाई भूतल से पतंग की उचाई भूतल से पतंग की उचाई को एच मीटर मान लेंगे अब क्या दिया हुआ है हमें तो दिया हुआ है साइन तो क्या निकालना है हमें एसी निकालना है ठीक है उचाई निकालना है यानि एसी निकालना है और क्या दिया हुआ है हमें बीसी दिया हुआ है ठीक है तो इस कोन के लिए एसी क्या हुआ लंब हुआ, देखिए यहाँ पर 90 डिगरी का कौन बनेगा पिर्थिवी के साथ, क्योंकि उचाई निकालना है तो पिर्थिवी से पतंग का उचाई लंब होगा तो AC निकालना है, तो इस कौन के लिए यानि कौन ठीटा के लिए AC क्या है, लंब है सामने का भुजा है तो इसकोन के लिए ये सम्मुक भुजा है यानि सामने का भुजा है AC तो इसकोन के लिए AC क्या होगा लंब और AB आधार होगा और BC कर्ण होगा क्योंकि सम्कोन के सामने वाला भुजा क्या होता है कर्ण तो यहाँ पे हमें AC निकालना है और कर्ण दिया हुआ है तो लंब और कर्ण में कैसा समन्द है साइन ठीटा का क्योंकि साइन ठीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण ठीक है, साइन ठीटा बराबर क्या होता है लंब बटा कर्ण तो हम लिख लेंगे साइन ठीटा अब यहाँ पर theta है तो sin theta बराबर ac बटा bc sin theta बराबर ac बटा bc अब यहाँ पर sin theta का मान दिया हुआ है प्रसन में देखिए sin theta बराबर 8 बटा 15 तो sin theta के जगह पर 8 बटा 15 लिख लेंगे तो 8 बटा 15 बराबर क्या हो जाएगा ac ac को हम h माने है और bc कितना है 100 है 100 मीटर है तो देखिए इसको मिस्तर लिख सकते हैं क्योंकि sin theta का मान दिया हुआ है sin theta बराबर दिया हुआ है 8 बटा 15 ठीक है प्रसन में दिया हुआ है sin theta बराबर 8 बटा 15 तो भूतल से पतंग की उचाई निकाले है तो sin theta के जगा पे क्या लिख लेंगे 8 बटा 15 और ac हमें निकालना है तो ac को h माने है ac को h माने है और bc हमें दिया हुआ है 100 मीटर तो पतंग की डोरी bc है ये दिया हुआ है ac निकालना है तो इस तरह लिख लेंगे अब h बराबर कितना हो जाएगा अता h बराबर गुना करेंगे तीरचा तो 100 गुना 8 बटा 15 गुना h हो जाएगा देखें तीरचा गुना होगा तो 15 गुना h तो h के साथ 15 गुना में होगा तो 15 को इधर भेजेंगे यानि बायां सिदायां तरब, तो भाग में हो जाएगा 15, यानि H बराबर कितना हो गया, 100 गुना 8 बटा 15, अब इसको काटेंगे, तो 15, 15, 25, 100, 25, 15, 25, 15, 25, 100, पांच से दोनों कट रहा है, तो कितना आ गया, 20 गुना 8 यानि 160 बटा 3, देखे 20 गुन 8 कितना होगा 160 वटा 3 अब इसको भाग देंगे तो कितना आ जाएगा तो भाग देंगे तो आ जाएगा 3 पचे 15 देखे 3 पचे 15 एक इधर गया तो 10 हो गया तो 3 ती आई 9 फिर एक बचेगा तो 10 मलो देंगे तो 10 हो जाएगा फिर 3 ती आई 9 यानि 23.3 मीटर 23.3 लगभग में होगा ठीक है तो ह बराबर कितना आ गया 23.3 लगभग में होगा क्योंकि पूरा पुरी तो कट नहीं रहा है ठीक है फिर एक आएगा सेस तो 3 से लगाएगे तो 3 ती आई 9 यानि ये लगभग में इसका दूरी होगा क्योंकि पूरा पुरी 3 से 160 तो कटेगा नहीं तो लिख लेंगे तो क्या लिख लेंगे आता भूतल से भूतल से पतंग की उचाई भूतल से पतंग की उचाई बराबर तीरपन दसमलो 3 मीटर लगभग इसको हम लगभग लिख देंगे क्योंकि लगभग में आएगा पूरा पूरी नहीं कटा है तो भूतल से पतंग की उचाई क्या हो जाएगा तीरपन दसमलो 3 मीटर लगभग में तो एच क्या माने थे भूतल से पतंग की उचाई को एच मीटर माने थे ठीक है तो एच बराबर आगया तीरपन दसमलो 3 यानि भूतल से पतंग की उचाई कितना हो जाएगा तीरपन दसमलो 3 मीटर क्योंकि उचाई को हम H मीटर माने थे तो H आ गया है तो इसको मीटर में लिख देंगे यानि 33.3 मीटर लगभग तो इसका उत्तर आ चुका है प्याई, प्याई, जा गया है क Amendment झाल झाल